साथियों, हम समग्र विकास की और कदम तभी बढ़ा पाते हैं, जब देश अपनी सामाजी सच्चाईयों और सांस्कृतिक पहचान का समावेश करता है। इसलिए आज हमारे तिर्थों का विकास भी हो रहा है और भारत आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्टर में नए रिकॉर्ड भी बना रहा है। आज देश में विकास की रप्तर क्या है? इसकी जलत आपको अकेला बनारत ही दिखा देता है। काशी, विश्वना, धाम ये परिसर का नर्मा हुए, पिछले सब्ता ही दो साल पूरे हुए है। इसके बाद से बनारत में रोजगार और व्यापार कारोबार एक नई तेजी पकड़ चुका है। पहले एरपोर्ट पर पहुंचते ही चिंता होने लगती थी कि सहर तक कैसे पहुचेंगे। तूटी सड़के हर और अविवस्ता यही बनारत की पहचान थी। लेकिन अब बनारत का मतलब है विकास। अब बनारत का मतलब है आस्ता के साथ आदुनिक्स विधाएं। अब बनारत का मतलब है स्वच्छता और बड़लाओ। बनारास आज विकास के अध्वितिय पत्प्र अग्रेसर है वारा नसी में कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए पिछले लगबंग नौ सालों में अइतिहासिक कार्य हुए है वारा नसी से सभी शहरों को जोड़ने वाली सडके या तो चार ले नुकी हो गई है या पिछे लेंग की बना दी गई है पूरी तरह नई रिंग रोड भी बनाई गई है वारा नसी में नई सडकों का जाल बिछाये जा रहा है पुराने के साथ ही नए खेत्रों को भी विक्सित किया जा रहा है बनारस में रेल्वे स्टेशनों का विकास हो बनारस से नई नई ट्रेनों की शुरुवात हो डेडिकेटेट फ्रेट कुरिडूर का काम हो एरपोर्ट पर सुविधाओं का विस्तार हो गंगा जी पर घंटों का पुनाद निर्माड हो गंगा में क्रूज चलाना हो बनारस में आधुनिक अस्पतालों का निर्माड हो नई और आधुनिक डेरी की स्थापना हो गंगा किनारे किसानों को प्राकुर्टिक खेती के लिए मदद हो हमारी सरकार यहां के विकास में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ रही है मानारस के युवाओं के कौशल विकास के लिए यहां ट्रेडिंग संस्तान भी खोले गए है सांसद रोजगार मेले के माध्यम से भी हजारों युवाओं को रोजगार मिला आए भावी और भेनों इस आधुनिक विकास का जिक्र मैं यहां इसलिए कर रहा हूं क्योंकि हमारी आध्यात्मिक यात्राओं में सबसे बड़ी प्रेशानी इंफ्रास्रक्टर के अभाव की भी होती है जैसे कि बनारसाने वाली आत्री सहर से बार मने इस वर मंदिर में जरू जाना चाहेंगे लेकिन अगर उनके लिए आज जैसी सड़के न होती तो चाहकर भी अपनी इच्छा पूरी नहीं कर सकते हैं लेकिन अब स्वरवेद मंदिर बनारसाने वाले सद्धानों के लिए एक प्रमुक्सान बनकर उबरेगा इसे आसपास के सभी गवों में व्याउसाय और रोजगार के अउसर बनेंगे लोगों की उन्नती के रास्ते खोलेंगे